नमस्कार, मैं हूँ Rajendra Bawal, founder of digital Crorepati. निकल पड़ा हूँ एक मिशन पे, हेल्प करना चाहता हूँ कम से कम 10 लाख लोगों की कि वो मुझसे digital marketing का ज्ञान लें, इम्प्लीमेंट करें और इस ज्ञान को और लोगों को सिखाकर उससे अपने लिए multiple sources of income create करें। जानता हूँ मिशन बहुत बड़ा है, अकेला नहीं कर सकता, इसलिए गाइस चाहिए आप लोगों का साथ। अगर आप भी इस तरीके से अपने लिए multiple sources of income create करना चाहते हैं दूसरे लोगों की हेल्प करके, तो गाइज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइज आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ ऐसा एक अमेजिंग बिजनेस जिसके लिए ना ही आपको स्टॉक लेने की ज़रूरत है, ना ही दुकान लेने की ज़रूरत है, ना ही आठ घंटे दस घंटे बैठने की ज़रूरत है, ना ही बहुत बड़ी अमाउंट या पैसा लगाने की ज़रूरत है, बल्कि ये एक ऐसा बिजनेस है जिसको आप सीख करके आसानी से कर सकते हैं और मनचाहा पैसा कमा सकते हैं। इस बिजनेस से हज़ारों लोग करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। तो जानना चाहते हैं इस बिजनेस को, तो वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए मैं आपको बताता हूँ ये कौन सा बिजनेस है। गाइज जिस बिजनेस के बारे में मैं आज आपसे बात करने जा रहा हूँ वो है आपका Knowledge Business. जी हाँ, Knowledge Business. गाइज चलिए जानते हैं कि ये Knowledge Business क्या है। इस वीडियो में हम सीख रहे हैं unlock the secret of knowledge business, your path to become a digital crorepati. अगर आप ऑनलाइन की दुनिया में Digital Crorepati बनना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे आसान बिजनेस है वो है Knowledge Business. तो चलिए समझते हैं कि Knowledge Business क्या होता है और इसको कैसे सीखा जा सकता है और इससे कैसे आप अपने सपने पूरे कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर ये Knowledge Business है क्या। तो गाइस Knowledge Business इन पांच सेगमेंट से मिलकर के बना है, जिसमें सबसे पहला है Courses, दूसरा है coaching, तीसरा है consulting, चौथा है collaborating और पांचवा है affiliate marketing. जी हाँ, तो गाइज ये पांच सेगमेंट जब मिल जाते हैं तो इससे एक नया बिजनेस क्रिएट होता है जिसको हम बोलते हैं Knowledge Business. इस बिजनेस को कैसे किया जा सकता है, चलिए इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहला है Courses. Courses का मतलब है कि आपके पास जो ज्ञान है, जो नॉलेज है, जो एक्सपीरियंस है और जो एक्सपर्टाइजेशन आपके पास है, उस सारे को मिला करके आप अपनी एक्सपर्टाइज के बेस के ऊपर, अपनी एक्सपर्टाइजेशन के आधार के ऊपर एक अपना ऑनलाइन कोर्स बनाते हैं और उस कोर्स को आप ऑनलाइन सेल करके उससे पैसे कमाते हैं।
ये हुआ Courses बिजनेस। इसी तरीके से मैंने भी अपना कोर्स बनाया है। तो Courses का बिजनेस कैसे किया जा सकता है, इसके लिए हमें क्या कुछ सीखने की ज़रूरत है। तो Courses के लिए सबसे पहले आपको एक टॉपिक डिसाइड करना होता है, यानी अपनी नीश डिसाइड करनी है कि आपको किस टॉपिक पे, किस सब्जेक्ट पे अपना कोर्स बनाना है। अपना टॉपिक, अपना सब्जेक्ट डिसाइड होने के बाद फिर आपको वैलिडेट योर आइडिया, इसका मतलब ये हुआ कि अपना जो आइडिया है वो अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हैं और उसको कैसे बढ़िया तरीके से किया जा सकता है वो सजेशंस आप अपने फ्रेंड से लेते हैं। फिर आप उसकी प्लान बनाते हैं, प्लान योर कोर्स कंटेंट। उस कोर्स में आप क्या-क्या सिखाएंगे, कितना सिखाएंगे, कैसे सिखाएंगे, उसकी एक प्लानिंग बनती है, कितने टॉपिक होंगे, कितने सब टॉपिक होंगे। फिर create a high quality content, और उसके बाद आप एक हाई क्वालिटी कंटेंट क्रिएट करते हैं। जब आपका हाई क्वालिटी कंटेंट रिटर्न में बन जाता है तब आप उसको रिकॉर्ड करते हैं। फिर उस रिकॉर्डेड वीडियो को आप कैसे पब्लिक के सामने लेके आएंगे, आप पब्लिक को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, पब्लिक को कैसे देंगे, उसके लिए आपको एक प्लेटफॉर्म चूज करना होता है जिसे हम एलएमएस बोलते हैं, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम। उसके बाद सेट प्राइसेस एंड प्रमोशन, उसकी प्राइस सेलेक्ट करनी होती है और उसको प्रमोशन कैसे करना है अपने कोर्स का, ये आपको सीखना होता है। फिर मार्केट योर कोर्स, फिर आपने उस कोर्स को मार्केट करना होता है और उसके बाद आपको provide excellent support and feedback. और जब आप अपने कोर्स को मार्केट कर देते हैं, जब आप अपने कोर्स को लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, उसके बाद आपको लोगों को एक्सीलेंट सपोर्ट करनी होती है और उन लोगों से उस कोर्स के बारे में फीडबैक लेनी होती है। तो इस तरह से आपका जो सब्जेक्ट है, जिस सब्जेक्ट में आपकी मास्टरी है, उसके ऊपर आप अपना एक कोर्स बना करके उसे सेल करके पैसे कमा सकते हैं। और सेकंड है coaching business. इसमें हमें क्या करना होता है, coaching में सबसे पहले हमें इस्टेब्लिश योर एक्सपर्टाइजेशन, सबसे पहले आपको अपना निश डिसाइड करना होता है, यानी आप किस टॉपिक पे, किस सब्जेक्ट पे अपनी coaching देंगे। उसके बिहाफ पे आपको अपनी क्रेडिबिलिटी बिल्ड करनी होती है और उससे रिलेटेड आपको टेस्टिमोनियल्स भी इकट्ठे करने होते हैं। फिर आपको अपनी coaching सर्विसेज डिफाइन करनी होती है, यानी क्या आप ऑफ़र दे रहे हैं, क्या उसका प्राइसेस है, क्या पैकेजिंग है और पैकेजिंग में आप क्या-क्या दे रहे हैं। इसके अलावा आपको अपनी ऑनलाइन प्रेजेंस भी क्रिएट करनी होती है। इसका मतलब हुआ कि आपको अपनी एक वेबसाइट आपके नाम से होनी चाहिए, सोशल मीडिया पे आपका अकाउंट होना चाहिए और आप अपनी सर्विसेज से रिलेटेड कंटेंट मार्केटिंग भी करनी होती है।
फिर आपको क्लाइंट को हायर करना होता है, यानी क्लाइंट को अट्रैक्ट करना होता है, उसके लिए आपको नेटवर्किंग करनी होती है, लीड मैग्नेट तैयार करना होता है और रेफरल भी क्रिएट करने होते हैं। नेटवर्किंग में जैसे कि अटेंड इंडस्ट्रीज़ इवेंट, आपकी इंडस्ट्री को लेकर के किस तरह के इवेंट हो रहे हैं, आपको वो इवेंट अटेंड करने होते हैं। इसके अलावा आपको digital marketing के जो ग्रुप हैं उनको ज्वाइन करना होता है। इसके अलावा आपको उन प्रोफेशनल को भी ज्वाइन करना होता है जिनको आपकी coaching की नीड होती है। इसके अलावा आप लीड मैग्नेट तैयार करते हैं, रेफरल के द्वारा भी आप अपने क्लाइंट को ढूंढते हैं। इसके अलावा आप प्रोवाइड वैल्यूज़ थ्रू coaching, अपनी coaching के द्वारा आप वैल्यू प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि customize your coaching sessions to meet each client's specific needs and goals. अपने ऐसे क्लाइंट को ढूंढना होता है जिनकी कोई स्पेसिफिक नीड होती है, जिनकी स्पेसिफिक कोई गोल होता है, जिनकी स्पेसिफिक कोई प्रॉब्लम होती है जिसको आपने सॉर्ट आउट करना होता है। के अलावा एक्शनेबल इंसाइट है, फीडबैक एंड अकाउंटेबिलिटी है। आप अकाउंटेबिलिटी बना के रखते हैं और अपने बारे में उसकी फीडबैक भी लेते हैं। लेवरेज टेक्नोलॉजी, तो आप टेक्नोलॉजी के साथ काम करते हैं, कॉन्टीन्यूस अपनी इम्प्रूवमेंट करते रहते हैं और अपने बिजनेस को और स्केलेबल बनाते हैं। तो इस तरीके से आप अपने coaching business को बिल्ड कर सकते हैं और उससे पैसे कमाते हैं। और थर्ड है coaching business का सेगमेंट, वो है consulting. इसमें आप अपना निश चुनते हैं कि बिजनेस की consulting देंगे या digital marketing की consulting देंगे या फाइनेंशियल consulting देंगे, तो आप अपना टॉपिक चुनते हैं। इसके अलावा है collaborating. collaborating का मतलब है कि आप दूसरे एक्सपर्ट के साथ मिलकर के काम करते हैं या एज ए गेस्ट अपीयरेंस भी आप काम करते हैं या किसी पर्टिकुलर पॉडकास्ट में आप पार्टिसिपेट करते हैं, जैसे कि सेमिनार, वेबिनार या एज ए स्पीकर आप काम करते हैं। इस तरीके से भी आप इसमें पैसा कमा सकते हैं। और इसका पांचवा जो सेगमेंट है वो है affiliate marketing. Affiliate marketing में आप इन पांच तरीकों से पैसे कमाते हैं। जैसे पहला तरीका है वो है ज्वाइन एफिलिएट प्रोग्राम। आप एफिलिएट प्रोग्राम ज्वाइन कर लेते हैं, जैसे कि अमेजोन है, क्लिक बैंक है, शेयर सेल्स है। सेकंड है प्रोड्यूस वैल्यूएबल कंटेंट। तो वैल्यूएबल कंटेंट क्रिएट करते हैं, जैसे कि ब्लॉग। इसमें क्या है कि आप प्रोडक्ट का रिव्यू देते हैं, ब्लॉग पोस्ट लिखते हैं या कोई प्रोडक्ट का कंपैरिजन करते हैं। इसी तरीके से यूट्यूब वीडियो के माध्यम से आप अनबॉक्सिंग के द्वारा या ट्यूटोरियल के द्वारा या रिव्यू के द्वारा भी पैसे कमाते हैं।
इसी तरह से affiliate marketing में तीसरा जो मेथड है वो है कि आप पेड एडवर्टाइजमेंट के द्वारा भी affiliate marketing से पैसे कमाते हैं। जैसे कि आप गूगल ऐड लगा करके, फेसबुक ऐड लगा करके, इंस्टाग्राम ऐड लगा करके या यूट्यूब एड्स के द्वारा आप पैसे कमाते हैं। और नेक्स्ट है सोशल मीडिया प्रेजेंस। मार्केटिंग में आपको सोशल मीडिया पे भी प्रेजेंस दिखानी होती है, जैसे कि Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter, YouTube पे आप अपनी प्रेजेंस दिखाते हैं। और लास्ट है कि आपकी अपनी एक वेबसाइट होनी चाहिए जिसमें आप कंटेंट मार्केटिंग के द्वारा पैसे कमाते हैं, आप एसईओ करके पैसा कमाते हैं या आप ईमेल मार्केटिंग की हेल्प के द्वारा भी पैसे कमाते हैं। इस तरह से Knowledge Business में हम affiliate marketing के द्वारा भी पैसे कमाते हैं। तो गाइज, इस वीडियो में हमने समझा है कि Knowledge Business क्या है और किस तरीके से इस Knowledge Business को अपना करके, इस पे काम करके courses, coaching, consulting, collaborating and affiliate marketing के द्वारा आप पैसे कमा सकते हैं, अपना गोल, अपना सपना पूरा कर सकते हैं। राइट, मैं ये सिखाता हूँ कि कोर्स कैसे बनाए जाते हैं, उनका निश कैसे ढूंढा जाता है, उनका टॉपिक कैसे ढूंढा जाता है, उनका कंटेंट कैसे बनाया जाता है, उनको मार्केटिंग कैसे करते हैं, वीडियो कैसे बनाते हैं, इन सब के ऊपर मैंने अपने Courses बनाए हुए हैं। कोर्स कैसे बनाना है इसके ऊपर भी मेरा कोर्स बना हुआ है, तो आप मेरा कोर्स ले सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इसी तरह की बढ़िया बढ़िया वीडियो मिलती रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।